दोस्तों एक लमहा भी एक लमहा भी मसर्रत का बहुत होता है लोग जीने का सलीका ही कहां रखते हैं जाविद नदीम साहब को सीधे सीधे हम उनसे अर्ज करेंगे कि दर्खास्त करते हैं कि आएं कई कई मजबुवों के खालिक बड़ी पुखता शायरी करने वाले जनाब जाविद नदीम साहब मैं चाहता हूँ कि आप उनसे रूबरू हो और उनके कलाम से मैं जाविद नदी कविता है उसका सिरशक है मरुस्तल से मरुस्तल तक दिशित साब मरुस्तल से मरुस्तल तक रेगिस्तान से रेगिस्तान तक तुम्हारे दूर होने से तुम्हारे पास आने तक तुम्हारे दूर होने से तुम्हारे पास आने तक एक लंबा अंतराल कितनी मांसिक विथाओं से गुजरा था मैं पर तुम्हें पाने की जिग्यासा में पग मेरे निरंतर आगे बढ़ते गए थे एक लक्ष था मेरे सामने तुम्हारे दूर होने से तुम्हारे पास आने तक एक लंबा अंतराल कितनी मांसिक विथाओं से गुजरा था मैं पर तुम्हें पाने की जिग्यासा में पग मेरे निरंतर आगे बढ़ते गए थे एक लक्ष था मेरे सामने पर आज तुम्हारे पास आकर दूर जाने के बाद करूना का अंतहीन मरुस्थल जिसके एक छोर मैं खड़ा पर आज तुम्हारे पास आकर दूर जाने के बाद करूना का अंतहीन मरुस्थल जिसके एक छोर मैं खड़ा तुम्हारे दूर तक जाते हुए पत्जिन्नों को देख रहा हूँ लक्ष ही दृष्ष्टी से पर आज तुम्हारे पास आकर दूर जाने के बाद करूना का अंत ही इन मरुस्तल जिसके एक छोर मैं खड़ा तुम्हारे दूर तक जाते हुए पद्चिन्हों को देख रहा हूं लक्षीन दृष्टी से क्या लक्षीन ता ही जीवन का अंत है क्या लक्षी हिंता ही जीवन कांत है एक गुर्द गजल के चंशेर नीन्द तूटी तो खाब से निकले नीन्द तूटी तो खाब से निकले जिन्दगी के सराब से निकले अज़र साब नीन्द तूटी तो खाब से निकले जिन्दगी के सराब से निकले और हम फिजा में बिखर गए ऐसे हम फिजा में बिखर गए ऐसे जैसे खुश्बू गुलाब से निकले नीन्द तूटी तो खाब से निकले नीन तूटी तखाब से निकले जिन्दगी के सराब से निकले और हम फजा में बिखर गए से जेसे खुश्बू गुलाब से निकले और वो हकीकत खज़त तवज़ चाहूंगा वो हकीकत तहे हकीकत है वो हकीकत तहे हकीकत है काश एक दिन निकाब से निकले वो हकीकत वो हकीकत तहे हकीकत है काश एक दिन निकाब से निकले और कितना अच्छा लगा सागर साब कितना अच्छा लगा बदन छूटा कितना अच्छा लगा बदन छूटा हम मुसलसल अजाब से निकले कितना अच्छा लगा बदन छूटा बदन छूटा और हम मसलसल अजाब से निकले नीन टूटी तो खाब से निकले जिन्दगी के सराब से निकले और शेर देखी गा कि तुम भी पीरी में हो गए दाखिल मुटसर कर रहा हूं खजल को कि तुम भी पीरी में हो गए दाखिल हम भी अपने शबाब से निकले तुम भी पीरी में हो गए दाखिल हम भी अपने शबाब से निकले और तुमने जावेद क्या सवाल किया कितने पहलु जवाब से निकले नीम तूटी तुखाब से निकले जिन्दगी के सराब से निकले और हम फजा में भिखर गए से जैसे खुश्बु गुलाब से निकले